कांग्रेस विधानमंडल दल की नेता Aradhna Misra जी से बात करते हैं। मैम, आज सदन की शुरुआत हुई, बजट सत्र के लिए राज्यपाल का अभिभाषण हुआ, लेकिन हंगामा खेज रहा, आखिर क्या वजह रही?
देखिए, ये पूरी तरह से झूठ का पुलिंदा था और मैं तो ये कहूँगी कि सफ़ेद कागज़ पर भ्रष्टाचार और ध्वस्त कानून व्यवस्था की काली स्याही से लिखी गई इबारत थी जो महामहिम राज्यपाल को सरकार ने दी थी पढ़ने के लिए। ये सच से बहुत दूर कोई वास्ता नहीं था, परे थी सच से। ना ही कोई फॉर्मूला उसमें था जो महंगाई से संबंधित था, ना ही कोई ऐसा, ऐसी बात थी जो बेरोजगारी से संबंधित थी। लगातार पाँच सालों में, और ये छठा बजट पेश करने जा रही है सरकार, कोई ऐसी उपलब्धि नहीं है जिसके लिए सरकार ने जो वायदे किए थे उसको पूरा किया हो।
सरकार के लोग कह रहे हैं कि विपक्ष सिर्फ हंगामा खड़ा करना जानता है, हम सरकार सारे सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हैं, उसके बाद भी हंगामा खड़ा करते हैं क्योंकि कोई मुद्दे नहीं है आप लोगों के पास।
देखिए, सरकार अगर जवाब देना चाहती है तो सबसे पहले तो इस बात का जवाब दे। कानपुर में अभी दो दिन पहले, कुछ दिन पहले जो घटना घटी, जहां पर एक मां और बेटी को मजबूर किया सरकार के बुलडोजर ने और उन्होंने आत्मदाह कर लिया। किसकी जवाबदेही है? क्यों नहीं जवाब दे रही सरकार? मौन क्यों है? क्यों भ्रष्टाचार के मुद्दे पर जहां बड़े-बड़े उनके मंत्रिमंडल के चेहरे भ्रष्टाचार में घिरे हुए हैं और जिसको उन्होंने, हम नहीं कह रहे, आरोप नहीं, उन्होंने स्वयं स्वीकार किया है, उसके बाद भी सरकार मौन है। तो ये तो जवाबदेही सरकार की है, जवाबदेह सरकार, हम तो जवाब मांग रहे हैं। और जो हमने विरोध प्रदर्शन किया वो सरकार के झूठ का प्रदर्शन था। ये हमारा नैतिक अधिकार है, हम इस पर सरकार से सवाल भी करेंगे और सरकार को इस सदन में जवाब भी देना पड़ेगा।
और क्या कुछ होंगे कल के मुद्दे?
नहीं, कल तो अभी निधन पे संदेश है, हमारे एक साथी हमारे बीच में नहीं रहे, उनके, उनका संदेश है। बाकी जब सदन चलेगा, महामहिम के अभिभाषण पे चर्चा होगी तो हम अपने महंगाई से जुड़े, बेरोजगारी से जुड़े समिट पे जो जिस तरह से सरकार ढिंढोरा पीट रही है, क्यों नहीं श्वेत पत्र जारी करती, बताती क्यों नहीं सरकार के एमओयू के साथ साथ निवेश कितना आया, अभी तक पैसा कितना आया, कितने नौजवानों को रो, रोजगार देने का रोड मैप है सरकार का, कितने रो, रोजगार जो पिछले इन्वेस्टर समिट हुए उनमें कितना रोजगार आया। तो सरकार श्वेत पत्र जारी करे, हमारी ये मांग है।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आपने सुना आराधना जी को, उन्होंने बड़ी ही साफगोई से अपनी बातें रखी और कहा कि सरकार को तमाम मुद्दे जो विपक्ष द्वारा उठाए जा रहे हैं उनके जवाब देने चाहिए। कैमरामैन आशीष के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, लखनऊ।